Hello everyone, welcome back to my channel. So कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बढ़िया होंगे। सो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ फिर से एक haircare video जो कि काफ़ी अच्छा होने वाला है। I hope कि आप सभी को ये वीडियोस पसंद आए। एंड मैं ज़्यादा से ज़्यादा Home remedies ही लेकर आ रही हूँ क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है और ऐसे में कोई बाहर नहीं जा सकता, तो घर रहकर हम अपने बालों की केयर कैसे करें, अपनी स्किन की केयर कैसे करें, उसी से रिलेटेड मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आप लोग के लिए लेकर आई हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ऐसे ही और Home remedies के लिए, एंड ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को।
तो यहाँ पे ले लिया है मैंने ये मेथी और चावल, जिसको मैंने 12 घंटे के लिए भिगो दिया था। अब इसका जो पानी आप लोग देख सकते हैं वो काफ़ी थिक हो गया है। तो ये पानी अब हमें इस बॉटल में ले लेना है एंड इसके बाद हम इसमें फिर से पानी भर के रख देंगे ताकि हम इसको दोबारा से रीयूज़ कर सकें, क्योंकि एक ही बार में 12 घंटे में इसका अच्छे से वो सब नहीं निकल पाएगा। तो ये देखिए मैंने इसमें फिर से पानी भर दिया है एंड ये सारा पानी मैंने इसमें स्टोर कर लिया। तो इसकी आधी बॉटल हमें बालों पे स्प्रे करनी है एंड आधी बॉटल हमें बाल वॉश करते टाइम वॉश करना है इसी पानी से। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले अपना होममेड तेल लगा रही हूँ, जिसका लिंक मैं आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो मैंने यहाँ पे अपना ऑयल लगाया है, वही वाला जो मैंने होममेड बनाया है, सो ताकि हमारे बालों को और अच्छे से मजबूती मिल सके। तो यहाँ पे मैं पहले रूट्स में लगा रही थी एंड then उसके बाद मैं लेंथ में लगा रही हूँ। तो जैसा कि कुछ लोग करते हैं कि वो रूट्स में लगा लेते हैं बट लेंथ को इग्नोर कर देते हैं, तो ऐसा हमें नहीं करना है। तो यहाँ पर मैं इसको पहले 15 मिनट के लिए छोड़ूंगी एंड then उसके बाद हमें इसी पे अब ये स्प्रे अप्लाई करना है। सो ये देखिए पहले हम आधी बॉटल इसकी अप्लाई कर लेंगे, पहले रूट्स में एंड उसके बाद लेंथ में, और आधी बॉटल हमें जस्ट जब हम वॉश करने जाएंगे तो हमें पहले इसी पानी से वॉश करना है एंड उसके बाद 5 मिनट अगर आप रुक सके तो रुकिएगा, वरना आप डायरेक्ट वॉश भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नीड ही नहीं है क्योंकि आप आधी बॉटल तो पहले रूट्स में यूज़ कर ही चुके हैं, बट बचा हुआ पानी हमें तब वॉश कर लेना है इसी से। तो इसके सारे गुण मैं आप लोग को आगे वीडियो में बताने वाली हूँ, तो प्लीज़ पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा।
सब आप लोग देख ही सकते हैं कि मेरे बाल मैंने वॉश कर लिए हैं। तो स्टडीज़ के मुताबिक चावल के पानी में पाया जाता है इनोसिटोल एंड कार्बोहाइड्रेट, जो कि हमारे सर से जब ये पानी उतर जाता है, यानी कि मैंने इस पानी को जब अपने बालों पे स्प्रे किया एंड उसके बाद मैंने इसको 20 मिनट्स रखा एंड then मैंने इसको वॉश कर लिया, तो वो पानी तो मेरे सर से चला गया एंड वो तो निकल जाना चाहिए। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो इनोसिटोल है एंड जो कार्बोहाइड्रेट है वो मेरी जड़ों में रह जाता है, मतलब सभी के जड़ों में वो रह जाता है। आप लोग इसे गूगल पे पढ़ सकते हैं, मैंने भी वहीं से पढ़ा है, तो मैं वही आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ कि इसमें जो कार्बोहाइड्रेट एंड इनोसिटोल होता है वो जड़ों को पकड़ लेता है एंड जो पानी एक्सेस होता है वो निकल जाता है। बट इनोसिटोल एंड कार्बोहाइड्रेट हमारी जड़ों में अभी भी है, यानी मेरी जड़ों में है, ये पकड़ लेता है जड़ों को एंड उसके बाद ये हमारे बालों को डैमेज से बचाता है, यानी डैमेज से प्रोटेक्ट करता है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि मैं बहुत ज़्यादा हीट यूज़ करती हूँ अपने बालों में, स्ट्रेटनिंग, कर्लिंग वगैरह, तो उससे मेरे बालों को ये बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करेगा अगर अब मैं इसको यूज़ करूँगी। एंड वैसे भी जो मेरे बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो रहे हैं उन्हें भी ये रिपेयर करने में हेल्प करेगा। बट ये सारी चीज़ें एक बार में नहीं होती हैं। एंड मैं थर्ड चीज़ इसमें बताना चाहूँगी कि इसमें अमीनो एसिड भी पाया जाता है जो हमारे बालों को घना करता है, हमारी जड़ों को मजबूत करता है, यानी जो हेयर फॉल वगैरह होते हैं उन सारी चीज़ों से ये आपको प्रोटेक्ट करेगा, आपकी जड़ों को मजबूत करेगा। तो ये सारी चीज़ें, जैसा कि मैंने आप लोग को पहले भी और वीडियोज़ में बताया है कि ये सारी चीज़ें एक दिन में नहीं होती हैं। कोई भी चीज़ असर करने में कुछ टाइम लेती है। अगर आप फर्स्ट टाइम में ही कुछ करके आप छोड़ देते हो तो उसका आपको कोई भी रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। आप एट लीस्ट उसको 3 से 4 बार तो यूज़ करो ही करो, तब आप उस पर जजमेंट करो कि ये असर कर रहा है या नहीं कर रहा है। बट 100% मैं इसकी गारंटी देती हूँ कि ये सारी चीज़ें आपके बालों में 100% गारंटी से ये असर करने वाली हैं। मैं ऐसी कोई भी चीज़ नहीं लाती हूँ जो असरकारक ना हो। तो जैसा कि मैंने वो ऑयल भी इससे पहले ही यूज़ किया था ताकि मेरे बालों में और ज़्यादा मजबूती आ जाए, तो मैंने वो ऑयल भी जिन जिन चीज़ों से बनाया वो सारी भी चीज़ें बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं। तो उसमें पड़ा हुआ है प्याज, लहसुन, कढ़ी पत्ते, मेथी एंड घर का तेल जो भी है। सो ये सारी चीज़ें डालकर मैंने उस ऑयल को भी बनाया है, तो वो भी बहुत ही ज़्यादा हमारे बालों को मजबूत करेगा, हमारी जड़ों को रूट से मजबूत करेगा एंड हमारे डेड सेल्स को बढ़ाएगा, मतलब खोलेगा, ओपन करेगा। तो इन सारी चीज़ों से भी हमारे बाल बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। तो उस ऑयल का भी मैं लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप लोग वो भी जाके एक बार चेकआउट कर सकते हो। तो आप लोग वो ऑयल भी बना सकते हो। एंड जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि ये सारी चीज़ें बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। तो इनमें क्या क्या पाया जाता है, जैसे लोगों का सवाल रहता है कि आप कुछ भी ऐसे ही हवा में नहीं बोल सकती हैं या आप ऐसे कैसे बता सकती हैं कि इसमें ये ये है, तो आप लोग खुद भी गूगल करके इस चीज़ को चेक कर सकते हो। जो मैं चीज़ें आप लोग को बता रही हूँ वो सारी ही चीज़ें इनमें हैं एंड जैसा मैंने बताया सारी चीज़ें आप लोग को गूगल पे मिल जाएंगी। तो मैं सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा चेक करके ही बनाती हूँ वीडियोज़ उन चीज़ों पर, और मैं खुद भी अपने बालों के लिए ऐसा कुछ भी नहीं चाहती जो मेरे बालों को हार्म करे या फिर मुझे नुकसान करे। सो मैं सारी चीज़ें ऐसी यूज़ करती हूँ जिससे मेरे बालों की लेंथ अच्छी हो, ग्रोथ अच्छी हो, घनापन आए इसमें। तो इन्हीं सारी चीज़ों के लिए मैं अपने बालों में ये सारी चीज़ें यूज़ कर रही हूँ। मैं कोई भी ऐसे एक्सपेरिमेंट नहीं करूँगी क्योंकि मुझे भी अपने बालों से बहुत ज़्यादा प्यार है। तो अगर आप लोग को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो please don't forget to subscribe my channel, like my video and also share and comment करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा। तो मैं मिलती हूँ ऐसे ही एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then bye bye, stay safe.